गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम BA थर्ड ईयर philosophy की क्लास में हमारा पेपर प्लेटो रिपब्लिक पढ़ेंगे। आज हम इसमें आदर्श राज्य का स्वरूप इस विषय पर बात करेंगे। प्लेटो ने अपनी रिपब्लिक पुस्तक में सबसे ज़्यादा ज़ोर इस बात पर दिया, या हम ये कह सकते हैं कि प्लेटो का रिपब्लिक लिखने का जो प्रमुख उद्देश्य था वो यही था कि वो ये चाहता था कि एक आदर्श राज्य की बात की जाए या एक आदर्श राज्य कैसे स्थापित हो, इसकी कोशिश की जाए या इसके बारे में सोचा जाए। प्लेटो के समय में प्लेटो ने अल्पतंत्र को भी देखा, प्लेटो ने जो कुलीन तंत्र है उसको भी देखा, प्लेटो ने राजशाही को भी देखा और अपने आसपास के जितने नगर राज्य थे उसमें उसने शासन के विभिन्न प्रणालियों को देखा और वो इस निष्कर्ष पर पहुँचा कि इनमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो एक आदर्श राज्य को स्थापित करने में सहायता कर सके। मतलब जितनी भी शासन प्रणालियाँ उस समय उसके समकाल में प्रचलित थी उनमें सभी में उसे दोष नजर आता था। इसलिए उसे लगा कि क्यों ना मैं किसी एक ऐसी आदर्श प्रणाली के बारे में सोचूं, लिखूं कि जिससे एक आदर्श राज्य साकार हो सके। वो सिर्फ कल्पना नहीं कर रहा था, बल्कि उसकी कोशिश थी कि आसपास जितनी भी शासन प्रणालियाँ हैं उनकी कमियों को मैं पकड़ सकूँ और उन्हें दूर करके एक ऐसे राज्य के बारे में लिखूं जो वास्तविक हो सके और जिसे वास्तविक करने के लोग कोशिश कर सके। तो इस सारी कोशिश में हमारे सामने प्लेटो का आदर्श राज्य आता है और एक तरीके से ये उसका मकसद ही था रिपब्लिक लिखने का। तो प्लेटो के आदर्श राज्य में हम ख़ास तौर पे बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण है कि उसमें तीन वर्ग होंगे। तो हम पहले ये जानें कि प्लेटो राज्य के बारे में सोचता क्या है। प्लेटो ये कहता है कि जो राज्य है वो व्यक्ति का ही एक विराट रूप है और राज्य कोई आ, हम ये नहीं कह सकते कि कुछ कोई नक्शा होता है या राज्य कोई चट्टानों से बन जाता है या कोई पेड़ पौधों से बन जाता है, नहीं। राज्य बनता है उस राज्य में रहने वाले व्यक्तियों के चरित्र से, उनके आपसी संबंधों से, उनकी कार्यशैली से, और वो अपने कर्तव्य को किस तरह देखते हैं, अपने अधिकारों का इस्तेमाल किस तरह करते हैं, इसी से निर्मित होता है वो समाज और वो राज्य। तो प्लेटो व्यक्ति और राज्य के मध्य ये मानता है कि व्यक्तियों की समष्टि को हम राज्य कह सकते हैं और उनके संबंधों को और उनके चरित्र से राज्य का निर्माण होता है। तो एक तरीके से आप इसको अंश अंशी संबंध भी कह सकते हैं। अंशी जिसके अंदर अंश रहते हैं, एक शरीर और उसके विभिन्न भाग, इस तरीके से हम इसको समझ सकते हैं। अब प्लेटो ने अपने आदर्श राज्य में तीन वर्ग बताए, जिनकी चर्चा मैंने पिछली क्लास में की थी कि एक उत्पादक वर्ग होता है जो राज्य की आर्थिक आवश्यकताओं को पूरी करता है, एक सैनिक वर्ग होता है जो राज्य की रक्षा करता है और राज्य में आंतरिक सुरक्षा बनाए रखता है, और जो तीसरा वर्ग होता है वो शासक वर्ग होता है, जिसे उसने दार्शनिक वर्ग भी कहा। उसका कार्य है राज्य में शासन व्यवस्था को बनाए रखना। और ये तीनों वर्ग तीन तरीके के गुणों के प्रतीक है, जहाँ पर उत्पादक वर्ग संयम का प्रतीक है, सैनिक वर्ग साहस और उत्साह का प्रतीक है, वहीं दार्शनिक वर्ग या शासन वर्ग जो है वो विवेक का प्रतीक है। ये तीनों मिलकर एक राज्य का निर्माण करते हैं और अगर ये तीनों वर्ग अपना अपना कार्य सही तरीके से करें, बिना किसी दूसरे वर्ग के कार्य में हस्तक्षेप किए, तो हम ये कह सकते हैं कि वो राज्य आदर्श राज्य होगा, क्योंकि वहाँ पर हर नागरिक अपना कार्य उचित तरीके से कर रहा है, कोई किसी दूसरे के कार्य में बाधा या व्यवधान उत्पन्न नहीं कर रहा। तो एक वर्ग। इसके अलावा प्लेटो ये कहता है कि आदर्श राज्य के निर्माण के लिए ज़रूरी है कि हमारे पास न्याय व्यवस्था दुरुस्त होनी चाहिए। तो न्याय व्यवस्था, जैसे मैंने बताया, प्लेटो कहता है कि अगर तीनों वर्ग जिनका उल्लेख प्लेटो ने किया, वो तीनों वर्ग अपना अपना कार्य अपनी परिधि में रहकर और अपने श्रेष्ठ तरीके से अपनी पूरी योग्यता के साथ करेंगे तो न्याय की स्थापना हो जाएगी। न्याय की स्थापना हो जाएगी जब उत्पादक वर्ग, सैनिक वर्ग और शासन वर्ग अपना अपना कार्य करें उचित तरीके से या जितनी उनमें क्षमता है उतने तरीके से, तो न्याय की स्थापना हो जाएगी। तो प्लेटो के आदर्श राज्य में न्याय का सिद्धांत एक नींव की काम करता है कि नींव जैसे भवन निर्माण में बहुत महत्वपूर्ण होती है, वैसे ही प्लेटो के आदर्श राज्य में न्याय का सिद्धांत बहुत महत्वपूर्ण है। और न्याय का सिद्धांत, न्याय एक सबसे बड़ा सद्गुण प्लेटो ने मान लिया। वो कहता है कि जब संयम, विवेक और उत्साह इन तीनों में जब समायोजन रहेगा तो न्याय की उत्पत्ति स्वयंमेव हो जाएगी, अपने आप हो जाएगी, इसके लिए अलग से प्रयास करना नहीं पड़ेगा। इसीलिए वो कहता है कि हर वर्ग अपना कार्य अपनी पूरी कुशलता के साथ करे। इसीलिए उसने विभिन्न वर्गों के बीच में कार्य का विभाजन किया और कहा कि वो अपने कार्य को लगातार करेंगे तो उन्हें उसमें विशिष्टता और कौशलता हासिल हो जाएगी। तो ये जो कार्य विभाजन और कार्य विशिष्टीकरण है, इसके माध्यम से प्लेटो अपने राज्य में, अपने आदर्श राज्य में न्याय की स्थापना करना चाहता है। कुछ सिद्धांत और हैं, जैसे शिक्षा का सिद्धांत। प्लेटो ये कहता है, जब वो ये कहता है कि मेरा न्याय का सिद्धांत मेरे आदर्श राज्य में नींव का काम करता है, वहीं मेरा शिक्षा का सिद्धांत आदर्श राज्य में एक आधारभूत स्तंभ का काम करता है, जिस पे मेरा आदर्श राज्य का भवन टिका है, उसकी छत टिकी है। तो वो शिक्षा कैसी होगी? प्लेटो ने शिक्षा पर इतना ज़ोर दिया है। प्लेटो कहता है कि उसके आदर्श राज्य का जो दार्शनिक राजा होगा, उसकी ट्रेनिंग तो लगभग पचास साल की होगी, उसके बाद उसको शासक बनने का मौका मिलेगा। एक रूसो आधुनिक काल में एक राजनीतिक दार्शनिक हुए हैं बड़े, वो ये कहते हैं कि प्लेटो ने शिक्षा के सिद्धांत पर इतना ज़ोर दिया कि ऐसा लगता है कि प्लेटो की रिपब्लिक पुस्तक कोई राजनीति की या शासन की पुस्तक नहीं है, बल्कि एक शिक्षा की पुस्तक है। क्योंकि प्लेटो ने अपने समय के हिसाब से बहुत क्रांतिकारी विचार शिक्षा के के लिए रखे। जैसे प्लेटो ये कहता है कि शिक्षा का वहन राज्य करेगा, व्यक्ति नहीं करेगा। क्योंकि व्यक्ति अगर करेगा तो कुछ जिनके पास संपत्ति है वो श्रेष्ठ शिक्षा पालेंगे और जिनके पास संपत्ति नहीं है वो उतनी अच्छी शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाएँगे, जिसे हम भारत में देखते हैं कि कुछ लोग तो बहुत अच्छे स्कूल्स में पढ़ते हैं और कुछ को बहुत ही निकृष्ट किस्म के स्कूलों में पढ़ने का मौका मिलता है क्योंकि उनके पास पैसा नहीं होता, उनके पास अवसर नहीं होते। किसी वजह से वो इस विकास की रेस में पीछे रह जाते हैं और अपने लिए संसाधन प्राप्त नहीं कर पाते। तो प्लेटो ये कहता है कि शिक्षा की व्यवस्था पूरी तरीके से राज्य करेगा, चाहे वो अमीर हो, चाहे गरीब हो, चाहे मझले मध्यम स्तर का व्यक्ति हो, आर्थिक रूप से सभी को शिक्षा राज्य देगा। इसके अलावा वो ये कहता है कि स्त्री और पुरुष दोनों को समान शिक्षा मिलेगी। ऐसा नहीं है कि स्त्रियाँ को कुछ और काम करना है तो उन्हें किसी और काम की शिक्षा दिया जाए, उन्हें पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि वो घरों का काम करे। ये भी गलत है। प्लेटो इसके सख्त खिलाफ था। वो ये कहता था कि अगर शिक्षा पूरी तरीके से महिलाओं को दी जाए तो वो भी आदर्श राज्य के रूप में, आदर्श राज्य के राजा के रूप में, शासक वर्ग के रूप में शामिल हो सकती है। तो ये कहता है स्त्री पुरुष को समान शिक्षा दे। इसके अलावा उसका ये कहना था कि शिक्षा का उद्देश्य है कि मैं एक उत्तम नागरिक बनाना चाहते हैं, एक ऐसा नागरिक बनाना चाहते हैं जो अपना कार्य पूरी कुशलता के साथ करेगा, जिससे राज्य में न्याय की स्थापना होगी। इसके अलावा उसने शिक्षा की इतनी ज़बरदस्त व्यवस्था करी थी कि उत्पादक वर्ग के लिए अलग शिक्षा, सैनिक वर्ग के लिए उससे ज़्यादा शिक्षा और दार्शनिक राजा के लिए तो ये शिक्षण की अवधि बहुत ही लंबी प्लेटो ने पचास साल की उम्र तक और उसके बाद तक रखी है। प्लेटो कहता है कि शिक्षा का उद्देश्य महज शारीरिक विकास या आजीविका पाना ही नहीं है। प्लेटो कहता है कि शिक्षा का उद्देश्य शारीरिक और मानसिक दोनों विकास शिक्षा का उद्देश्य होता है। हम अलग से जब शिक्षा का सिद्धांत पढ़ेंगे तो डिटेल में पढ़ेंगे, अभी हम इसे आदर्श राज्य के एक भाग के रूप में पढ़ रहे हैं। अगला प्लेटो ने एक और महत्वपूर्ण सिद्धांत दिया था, साम्यवाद का सिद्धांत, जहाँ प्लेटो ये कहता है कि जिस तरह शिक्षा का सिद्धांत मेरे आदर्श राज्य में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है, बल्कि उसमें एक महत्वपूर्ण स्तंभ कहता हूँ, उसी तरीके से साम्यवाद का सिद्धांत भी इतना ही महत्वपूर्ण स्तंभ प्लेटो ने अपने आदर्श राज्य में माना। प्लेटो कहता है कि एक बार मैं शिक्षा सभी को दे दूँ या शिक्षा की व्यवस्था सबके लिए हो जाए, उस शिक्षा को सब प्राप्त कर ले, उसके बावजूद भी कुछ बाह्य कारक ऐसे हैं जो आदर्श राज्य के सबसे महत्वपूर्ण दो वर्ग, सैनिक वर्ग और दार्शनिक वर्ग को भ्रष्ट कर सकते हैं। तो इन्हें भ्रष्ट करने से रोकने के लिए ज़रूरी है कि एक साम्यवादी व्यवस्था की स्थापना की जाए। उस साम्यवादी व्यवस्था में ये होगा कि किसी के भी पास, किसी के भी पास में सिर्फ़ दो वर्ग दार्शनिक वर्ग और सैनिक वर्ग, कि इनके पास परिवार नहीं होगा और इनके पास संपत्ति नहीं होगी। इनके भरण पोषण का कार्य राज्य करेगा। आगे हम साम्यवाद को और डेप्थ में पढ़ेंगे जब प्लेटो के साम्यवाद का सिद्धांत पढ़ेंगे। फ़िलहाल इतना ही समझ लीजिए कि प्लेटो ने साम्यवाद के सिद्धांत की चर्चा तो करी, लेकिन साथ ही ये कहा कि साम्यवादी सिद्धांत की व्यवस्था केवल दो वर्गों के लिए है और इसका उद्देश्य है कि ये दो वर्ग संपत्ति नहीं रखेंगे और ना ही परिवार रखेंगे। मतलब विवाह जैसी व्यवस्था भी इन लोगों के लिए नहीं होगी। सबसे आखिर में हम आ जाते हैं प्लेटो के आदर्श राज्य में जो शीर्ष पर शासक वर्ग बैठा है, दार्शनिक राजा। प्लेटो ने इस दार्शनिक राजा के लिए बहुत लंबे प्रशिक्षण की व्यवस्था करी है कि कैसे प्राइमरी एजुकेशन से शुरू होगा, जिसे सब शुरू करेंगे, उसमें से कुछ लोग छट जाएँगे, वो सैनिक वर्ग में शामिल होंगे और उनमें से भी कुछ लोग छटने के बाद जो सबसे योग्यतम व्यक्ति होगा, जिसमें विवेक का गुण सबसे ज़्यादा होगा, वो दार्शनिक राजा बनेगा और वो ये देखेगा कि समाज में सभी वर्ग अपना अपना कार्य उसी हिसाब से कर रहे हैं जिस तरीके से चीज़ें तय की गई है। तो उसमें विवेक का गुण होगा, सही गलत की समझ होगी और वो अपनी प्रजा के प्रति स्नेहशीलता का भाव रखेगा। मतलब अपनी प्रजा को अपने पुत्रों के हिसाब से, अपनी संतान के हिसाब से पालन पोषण करेगा। तो ये हमने आज की क्लास में प्लेटो के आदर्श राज्य के सिद्धांत को देखा। अगली क्लास में हम इससे अगले टॉपिक पर बात करेंगे। Thanks.